अस्सलाम वालेकुम friends, welcome to my plant world. Friends, आज मैं आपके साथ एक और न्यू प्लांट शेयर कर रही हूँ। फ्रेंड्स, ये जो छोटे छोटे से बहुत ही खूबसूरत लेवेंडर लाइलिक से कलर के फ्लावर्स आप देख रहे हैं, फ्रेंड्स ये फ्लावरिंग प्लांट है Tulbaghia violacea. इसे कॉमनली society garlic lily भी कहा जाता है। इसके अलावा इसे wild garlic lily भी कहा जाता है। फ्रेंड्स, ये बहुत ही खूबसूरत प्लांट है, बहुत ही इजी टू grow प्लांट है और लो मेंटेनेंस प्लांट है। आज की इस वीडियो में मैं आपके साथ यही शेयर करूंगी कि हम इस प्लांट को किस तरह से grow करेंगे और हमें इसकी क्या care करनी चाहिए ताकि हम इजीली इस प्लांट को अपने गार्डन में grow कर सकें। फ्रेंड्स, ये एक edible plant है और इसके अलावा इसमें बहुत सारी मेडिसिनल प्रॉपर्टीज़ भी हैं, लेकिन इसे एज अ ornamental plant भी grow किया जाता है, जैसे कि हम लोग इसे grow कर रहे हैं। फ्रेंड्स, ये हर्बिशियस perennial plant है, सारा साल ये प्लांट जो है वो रहता है और समर इसका ग्रोइंग सीज़न होता है और समर में ही इस पर ये खूबसूरत सी फ्लावरिंग होती है। थ्रू आउट समर इसमें फ्लावरिंग होती रहती है, जबकि विंटर इसका डोरमेंसी पीरियड होता है और डोरमेंसी में भी इसकी जो ग्रीन फोलिएज है वो एज it is रहती है। फ्रेंड्स, इसमें जो ये जो फ्लावर्स आते हैं ये क्लस्टर्स की शक्ल में फ्लावर्स आते हैं और एक क्लस्टर में 12 से 15 फ्लावर्स होते हैं और इसकी ये एक लंबी सी स्टॉक जो है वो प्लांट में से निकलती है। ये देखें, ये इसका प्लांट है और इसमें से इसकी लंबी सी स्टॉक निकलती है जिस पर फ्लावर्स आते हैं। इस प्लांट की अगर हम फोलिएज देखें तो इसकी फोलिएज डार्क ग्रीन कलर की फोलिएज है और बिल्कुल जैसे गार्लिक की फोलिएज होती है उसी तरह से इसके भी पत्ते हैं। और इनके इन पत्तों को अगर तोड़ा जाए और उनको क्रश करके देखें तो उसमें से बिल्कुल गार्लिक की तरह की ही खुशबू आती है, लेकिन इसमें ये फ्लावर्स जो हैं ये एक एडिशनल इसकी खूबसूरती पैदा करते हैं। फ्रेंड्स, ये जो इसके फ्लावर्स हैं ये बहुत ही खूबसूरत हैं और इसमें दिन के टाइम में खुशबू नहीं आती, लेकिन शाम में इसमें हल्की सी खुशबू आती है। इसके ये जो खूबसूरत फ्लावर्स हैं ये सैलड में गार्निश के तौर पर यूज़ किए जाते हैं और इसके ये जो ग्रीन इसके लीव्स हैं, ये जो इसकी फोलिएज है, ये फोलिएज इसकी सूप में यूज़ की जाती है। फ्रेंड्स, ये प्लांट हम पॉट में, ज़मीन में, कहीं पर भी बहुत ही आसानी से grow कर सकते हैं। पॉट में जैसे कि मैंने आपको दिखाया है, मैंने इसे पॉट में grow किया हुआ है, लेकिन अगर आपके पास ग्राउंड है तो आप इसे ग्राउंड में फ्लावर बेड्स के तौर पर, ग्राउंड कवर के तौर पर और बॉर्डर्स के तौर पर इसको लगाया जा सकता है। लैंडस्केप्स इससे तैयार की जा सकती हैं। बहुत ही खूबसूरत लगता है ये प्लांट। फ्रेंड्स, ये जो प्लांट है ये दो तरह के आते हैं। एक ये प्लेन ग्रीन फोलिएज वाला जैसे कि मेरे पास है, इसके अलावा इसमें एक दूसरा वेरीगेटेड लीव्स में भी आता है। दोनों के सिर्फ लीव्स का फ़र्क होता है, लेकिन फ्लावर्स जो हैं वो सेम यही लाइलिक लेवेंडर से कलर के ही इसमें फ्लावर्स आते हैं। फ्रेंड्स, इसकी अगर हम सॉइल की बात करें तो इसे हम sandy soil, वेंड्रिल वेल ड्रेन सॉइल में ही grow करेंगे तो ये अच्छा grow करेगा। क्लेई सॉइल इसके लिए ना हो तो बेहतर है, ख़ास तौर पर अगर हम इसे पॉट में grow कर रहे हैं, क्योंकि ये एक ट्यूबरस प्लांट है, इसकी ट्यूबरस रूट्स होती हैं, इसलिए अगर इसे sandy soil में grow किया जाए तो ही इसकी अच्छी ग्रोथ होगी। और इसके अलावा फ्रेंड्स, इसको किसी ऐसी जगह पे रखें जो कि सनी प्लेस हो, सारा साल इसे सनी लोकेशन में ही रखना है। लेकिन अब जबकि गर्मी थोड़ी शदीद हो गई है, मौसम गर्म ज़्यादा होने लगा है, तो फिर इसे हम किसी ऐसी जगह पे रख सकते हैं, ख़ास तौर पर अगर पॉट में लगाया है, जहाँ पर इसे दोपहर की शदीद धूप ना लगे, उससे इसको अगर हम बचा लें तो फिर ये बहुत ही अच्छा grow करेगा। और अगर ज़मीन में लगा है तो फिर इसको कोई मसला नहीं होता। और इसकी अगर वाटरिंग की बात करें तो ये प्लांट ड्राउट टॉलरेंट प्लांट है, लेकिन पानी इसे ज़रूरत के मुताबिक देंगे। अभी इसका ग्रोइंग सीज़न है तो अब हम इसे रोज़ाना भी पानी दे सकते हैं, बल्कि पानी रोज़ाना इसको देना चाहिए, इसकी ज़रूरत है। लेकिन जब सर्दियाँ होंगी तो जब ये प्लांट डोरमेंसी में होगा तो तब इसे कम पानी की ज़रूरत होगी। इसके बाद फ्रेंड्स बात करते हैं इसकी प्रोपगेशन की। इसकी प्रोपगेशन बहुत ही आसान है। ये प्लांट मल्टीप्लाई ख़ुद से होता रहता है और बहुत सारे प्लांट्स जो हैं, एक प्लांट से बहुत सारे प्लांट्स जो हैं वो तैयार हो जाते हैं। इसकी ट्यूबरस रूट्स जो हैं वो बनती रहती हैं। इनको हम इजीली डिवाइड करके एक प्लांट से बहुत सारे मज़ीद प्लांट्स जो हैं वो तैयार कर सकते हैं। इसके अलावा इसके ये जो फ्लावर्स हैं इन पर सीड्स भी बनते हैं और इन्हें सीड के ज़रिए से भी grow किया जा सकता है, लेकिन सीड के ज़रिए से grow करना निस्बतन मुश्किल है, जबकि इसको डिवाइड करना और डिवाइड करके इसको grow करना काफ़ी इजी है। इसके अलावा फ्रेंड्स ये पेस्ट फ्री प्लांट है, इस पर कोई किसी किस्म का पेस्ट नहीं लगता। एक्चुअली ये pest repellent plant भी है। जहाँ पे आपके बहुत सारे प्लांट्स लगे हुए हैं, ख़ासतौर पे ज़मीन में या गमले में भी, तो भी आप इसको पेस्ट से बचाने के लिए इस प्लांट को बाकी अपने प्लांट्स के दरमियान में grow करें तो ये बाकी प्लांट्स को भी इसकी जो खुशबू है उसकी वजह से बाकी प्लांट्स पे भी पेस्ट कम आएंगे। तो इस तरह से ये पेस्ट फ्री प्लांट है, बहुत ही इजी टू grow हो गया, कोई इस पर मसला नहीं आता। इसके अलावा फ्रेंड्स इसके ये जो फ्लावर्स हैं इस पे हनी बीज़, बटरफ्लाइज बहुत ज़्यादा अट्रैक्ट करती हैं और इस पर हनी बीज़ तो बहुत ज़्यादा आती हैं। मेरे इस प्लांट पे बहुत ज़्यादा हनी बीज़ आई हुई होती हैं, तो ये पोलिनेटर्स को अट्रैक्ट करेगा और अगर आपके आपने वेजिटेबल्स grow की हैं तो उसमें भी आपको बहुत हेल्पफुल होगा। तो इसके अलावा फ्रेंड्स इसकी जो मेडिसिनल वैल्यूज़ हैं वो भी बहुत ज़्यादा हैं। ये anti bacterial, anti fungal properties के लिए जो ऑइंटमेंट बनाई जाती हैं या मेडिसिन बनाई जाती हैं उनके लिए यूज़ होते हैं। बहुत सारी इसकी खूबियाँ हैं।
तो आई होप फ्रेंड्स ये जो मैंने society garlic lily के बारे में आपको यूज़फुल इन्फॉर्मेशन दी हैं आपको अच्छी लगी होंगी। अगर आपको ये इन्फॉर्मेशन अच्छी लगे तो प्लीज़ मुझे ज़रूर कमेंट्स में बताएं और अगर आपको वीडियो अच्छी लगे तो आप इसे लाइक और शेयर भी करें। Thanks for watching.